बुद्ध के हजारों शिष्य थे, जब उनका कोई शिष्य बुद्धत्व को प्राप्त हो जाता, वो उसे किसी एक दिशा में भेज कर, वहां के लोगों को जागरूप करने और ग्यान देने के लिए जाने की आज्या देते। बुद्ध का एक शिष्य बुद्ध के संदिग्ध में चह वर्षों से था, वो एक दिन महात्मा बुद्ध के पास आया और बुद्ध से कहा, हे बुद्ध, मुझे आपके पास चह साल हो गए, कितने शिष्य मेरे बाद आये, उन्हें आपने इस बीच किसी दिशा में ग्यान देने के लिए भेजा, लेकिन मुझे अभी तक नहीं भेजा, क्या मुझे अभी तक बुद्धत्व प्राप्त नहीं हुआ, बुद्ध मुस्कुराय और बोले, यह तो तुम्हें खुद समझना होगा कि तुम्हें बुद्धत्व प्राप्त हुआ है या नहीं, शिष्य ब जब तक आप उसे अपने आचरण में ना लाओ, जब तक आप किसी भी चीज़ को अपने आचरण में नहीं लाओगे, तब तक आप दूसरों को नहीं कह सकते कि वो उसे अपने आचरण में लेकर आए। शिष्य ने कहा, जो भी हो, कृपया, आप मुझे एक मौका दे, आप मुझे पर भरोसा रखे, मैं सभी को अपने ज्यान से प्रभावित कर सकता हूँ, मैं लोगों को ऐसी बातें बता सकता हूँ, जिससे उनके जीवन में शान्ती आएगी, और वो शान्ती पूर्ण अपना जीवन जी सकेंगे, बुद्ध ने कहा, अभी तुम तयार नहीं हो, जब तुम तयार हो जाओगे, मैं तुम्हें खुद सही मार्क पर जाने के लिए कहूंगा, शिष्य ने कहा, क्यों बुद्ध, आपने मुझे इन सिक्स वर्षों में इतना भी ज्यान नहीं दिया, जिसस के लोगों को अपने ज्यान से मदद करना, कल सुबह, तुम वहाँ अकेले जाना, और शाम को आकर मुझे बताना, तुमने कैसे वहाँ के लोगों की मदद की, वह शिष्य ये सब सुनकर बेहत खुश हो गया, और बुद्ध का आशीरवाद लेकर चला गया, और वह रात भर ज्यान समेटता रहा, और मन ही मन सोच रहा था, कि मैं कल ऐसे ज्यान की चाप छोड़ूँगा, कि वहाँ के लोगों के साथ बुद्ध भी मुझसे प्रभावित हो जाएंगे, सुबह उठकर ओ महात्मा बुद्ध को प्रणाम करने गया, उन्हें प्रणाम कर वह पूर्व क की तरफ निकल गया, शाम को जब वह वापस आया, तो बुद्ध ने देखा कि उस शिष्य के माथे पर चोट लगी है, और खून बह रहा है, बुद्ध ने उसे पट्टी की और पूछा, तुम्हें ये चोट कैसे लगी, शिष्य ने कहा कि बुद्धी, वहां के लोग बेह शिक्षा तो दी, लेकिन नीचे फेंक कर और कहा, इसे उठा लो, मैंने उन्हें काफी समझाया, लेकिन वह मेरी बात सुनने को तयार ही नहीं थे, उल्टा उन्होंने मेरे साथ हाथा पाई की, जिससे मुझे चोट लग गई, हे बुद्ध, आप मुझे दूसरी जगे इस तरह ना हो, बुद्ध उसकी बात सुनकर मुस्कुराए, और बोले, कि अगर तुम्हें दूसरे गाम में भी ऐसे ही लोग मिले, तब तुम क्या करोगे, शिश्य ने कहा, हे बुद्ध, ऐसे लोगों को कोई ज्यान नहीं दे सकता, वह लोग अज्यानी है, उन्हें कौन पहुचाओगे, तो वह कुछ तो कहेंगे ही, तुम्हें ऐसे लोग हर जगह मिलेंगे, तब तुम अपना ज्यान उन्हें कैसे दोगे, बुद्ध ने शिश्य को कहा, कि आज तुम आराम करो, कल शाम को मेरे पास आना, शिश्य बुद्ध को प्रणाम करके चला गया, अगल शिश्य से पूछा कि तुम्हें यह चोट कैसे लगी, शिश्य ने कहा, हे बुद्ध, आपने पूर्व के एक गाम में मुझे जाने के लिए कहा था, वही मुझे यह चोट लगी, बुद्ध ने कहा, वहां तुम्हारे साथ क्या-क्या हुआ, तुम मुझे बताओ, शिश्य मैंने चुपचाप उसे उठा कर अपने पात्र में रख लिया, और उसे कल्यान का आशीरवाद दिया, तब उस व्यक्ति ने मुझसे कहा, आप बड़े ही अजीब व्यक्ति हो, मैं आपका अपमान कर रहा हूँ, और आप मुझे आशीरवाद दे रहे हैं, मैंने उनसे कहा क आप धनी है, आपने मुझे दान दिया है, इसलिए मैं आपको आशीरवाद दे रहा हूँ, फिर वहाँ से मैं आगे गया, तो कुछ लोगों ने मुझे वहाँ से जाने के लिए कहा, उन्होंने मुझे कुछ अपशब्द कहे और मुझे पर कुछ पत्थर भेंके, जिससे जड़ी बूटी ले आया, लेकिन वहाँ के लोग मुझे जड़ी बूटी देने नहीं दे रहे थे, फिर मैंने उनसे विनती की, कि वह मुझे उस बच्चे का इलाज करने दे, उसके बाद वो जैसा कहेंगे, मैं ठीक वैसा ही करूँगा, फिर जिस व्यक्ति ने मुझे भि जवहार के लिए क्षमा मांगी, और मुझे धन्यवाद कहा, फिर मैं वहाँ से वापस आ गया, हे बुद्ध, आप से एक विनती है, उस गाम के लोग बहुत भोले-भाले और सीधे हैं, क्या मैं रोज उसी गाम में जाकर भिक्षा मांग सकता हूँ, ये सभी बात वो पहला शिश्य भी सुन रहा था, उसने ये सुनते ही बुद्ध के चरणों में गिर कर कहा, कि हे बुद्ध, मैं समझ गया हूँ कि अभी मैं उस लायक नहीं हुआ, कि दूसरों को ग्यान दे सकूँ, बुद्ध ने कहा, हमें बाहर वैसे ही लोग दिखाई देते हैं, जैसे हम भीत आचरण में लाना बेहत जरूरी है, क्योंकि आचरण में लाई हुई चीज को बताना समझाना बहुत आसान होता है, और उसे लोग बेहत आसानी से अच्छे से समझ पाते हैं.